दोनी ने कमजोर टीम को बनाया ताकतवर किन पांच वज़ों से पल्टी CSK की किसमत चलिए आपको बताते हैं प्रिमियर लीग के 16 सीजन में MS दोनी की चेने सुपर किंग्स ने खूब जल्वा दिखाया है चेने सुपर किंग्स ने IPL 2030 में अब तक 12 में से 7 मुकाबले जीते हैं और पॉइंट स्टेबल पे वहें दूसरे नमबर पर हैं चेने सुपर किंग्स को प्ले आफ में जगा बनाने के लिए अब सिर्फ एक मुकाबले में जीत की जरुरत है चार बार IPL चेंपियन चेने सुपर किंग्स के लिए IPL का पिछला सीजन काफी खराब रहा था और वहें नौवे स्थान पर रही थी लेकिन इस सीजन टीम की किसमत पूरी तरह पलट गई है CSK के खिलाडी पूरी तरह लेब में आ चुके हैं और उनकी नजरे चम चमाती हुई IPL ट्रॉफी पर टिकी हुई है मौजूदा सीजन में CSK के शांदार प्रदर्शन में कुछ फैक्टर्स का एहम रोल रहा चली आपको बताते हैं वो कौन से फैक्टर्स रहे पर है कमजोर गेन बाजी अब बन गई ताकत शुरुवात में ऐसा लग रहा था कि चिन्नई की गेन बाजी काफी अनुभवहीन है क्योंकि जडेजा के अलावा कोई बड़ा नाम नहीं दिख रहा था वहीं दीपक चहर भी फिट हो चुके हैं और उन्होंने दिल्ली के खिलाफ काफी उम्दा गेन बाजी की थी रविंद जडेजा का बॉलिंग के हिसाब से ये बेस्ट सीजन रहा है सेकंड है खिलाडियों को बैक करने का मिला फल चेनाई सुपर किंग्स की टीम मैनेजमेंट खिलाडियों को काफी बैक करती है तुशार देश पांडे जैसे प्लेयर्स समझ गए हैं कप्तान और टीम उनसे क्या चाहते हैं तुशार पहले कुछ मैचों में विकेट सेने के साथ साथ काफी महेंगे साबित हो रहे थे लेकिन अब उनकी एकनौमी रेट में सोधार आया है और वहें विकेट तो चटका ही रहे है कप्तान MS धोनी भी उन्हें काफी टिप्स देते नजर आते हैं थर्ड पर है बैटिंग में कमाल कर रहा टॉप ओडर CSK के ओपनर सुरतुराज गायकवार और डैवन कॉनवे अपनी टीम को शांदार शुरुवात दे रहे हैं वहीं बाए हाथ के बल्ले बाज शिवम दूबे ने तबाही मचाई हुई है शिवम ने 12 मैचेज में 159.89 की स्ट्राइक रेट से 315 रंस बनाए हैं जिसमें 27 सिक्स शामिल है अनुभवी बल्ले बाज अजिंके रहाने भी कमाल दिखाया रहे हैं अब तक 171.61 की स्ट्राइक रेट से 266 रंस बना चुके हैं 4 पर है MS दोनी का करिश्मा MS दोनी कप्तानी के साथ साथ बल्ले से भी महत्वपून योगदान दे रहे हैं MS दोनी ने IPL 2023 में 48 के एबरिज से 96 रंस बनाए हैं इस दोरान उन्होंने 10 6s और 3 4s लगाए हैं दोनी का संबवता है ये आकरी IPL सीजन होने वाला है ऐसे में CS के मैच के दोरान पूरा स्टेडियम दोनी में हुआ रहता है 5 पाथिराना बने अचूक हतियार तेज गेन बाज मतीशा पाथिराना को बॉलिंग एक्शन मैसित मलिंगा से मिलता जुलता है ऐसे में पाथिराना का एक्शन खास तोर उन बल्ले बाजों के लिए मुश्किल खड़ी कर रहा है जिनने मनलिंगा को कभी नहीं खेला है पाथिराना ने मनीश पांडे को जिस गेन पर LBW किया वो काफी अद्बूद रहा वहीं अक्सर पटेल को भी उन्होंने एक बहतरीन गेन पर चलता किया पाथिराना की उम्र अभी 20 साल है ऐसे में समय के साथ साथ उनमें और निखार आएगा खुद MS दोनी भी पाथिराना की तारीफ करने से नहीं चूकते हैं अगर आपको वीडियो ची लगे तो प्लीज लाइक कीजेगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजेगा